कंफर्ट फूड्स में दाल चावल सबों का फेवरेट होता है, उसके बाद नंबर आता है तो वो है kadhi khichdi. Gujarati kadhi khichdi की एकदम परफेक्ट वाली रेसिपी आज मैं आपको दूंगा। पहली बार भी अगर आप लोग ये रेसिपी बनाओगे तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट ही बनेगी, कभी ख़राब नहीं होगी। चलिए फटाफट kadhi khichdi बनाना शुरू करते हैं गुजराती स्टाइल। तो इसके लिए दो चम्मच घी हम लोग गर्म करेंगे एक कढ़ाई में। पहले खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। कुकर में ही बनाएंगे लेकिन आपको दिखाना अच्छे से, इसलिए मैंने वैसे फैली हुई कढ़ाई ली है ताकि वीडियो का एंगल अच्छे से आता है। फिर एक चम्मच जीरे का इसमें हमने तड़का लगा लिया। बहुत सिंपल, बहुत बेसिक खिचड़ी होती है ये, इसमें कोई भी ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं होती। थोड़े से कड़ी पत्ते डाल दिए, इसको एक मिनट के लिए भून लिया। अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट एक चम्मच डाल के इसको भूनना है हमने। इसके बाद बस हल्दी और नमक, मसाले के नाम पे सिर्फ ये जाएगा, ना गरम मसाला, ना धनिया पाउडर, ना मिर्ची पाउडर, कुछ भी नहीं हो रही है, ऐसे ही बनाना है आपने। कोई भी एक्स्ट्रा मसाला ऐड मत कीजिएगा वरना वो ऑथेंटिसिटी फिर डिश की गायब हो जाती है। हल्दी और नमक को एक मिनट के लिए भून लिया लो फ्लेम पे। इसके बाद आधा कप छिलटे वाली मूंग दाल, क्योंकि इसमें यही डलती है कंपलसरी, तो मैंने वही डाली है। और आधा कप कोई भी टुकड़ा वाला चावल या जो भी चावल आपके पास है वो, बस दोनों चीज़ों को धो के लिया था और इसमें चार कप पानी मैंने डाला है। इसको अभी कुकर में ट्रांसफ़र कर देते हैं सारे मामले को। ऊपर से एक चम्मच घी और लगा देंगे और बस इसकी अभी हम लोग तीन सीटियाँ लगा लेंगे। और बिल्कुल परफेक्ट, आपको ज़्यादा ही पतली खिचड़ी पसंद है तो पाँच कप पानी डालिएगा, लेकिन चार कप बिल्कुल परफेक्ट रहता है मेरे हिसाब से। कढ़ी बनाने के लिए एक कप बिल्कुल खट्टा वाला दही था। कढ़ी बनाने से एक दिन पहले फ्रिज से बाहर निकाल के रखा तो खट्टा हो जाता है। उसमें चार बड़े चम्मच बेसन डाल के इसको अच्छे से फेंट लेंगे, चाहे तो मिक्सी जार में भी फेंट सकते हो। और अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप जो मैंने रिसेंटली सीखी है, सिर्फ एक गिलास पानी इसमें डालना है। इसी पॉइंट पे इसमें बहुत सारा पानी मत डालिएगा, वो क्यों वो आपको आगे बताता हूँ। तो एक गाढ़ा सा बैटर यहाँ पे बन के तैयार है, देखिए। अब यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल लिया है, उसमें एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा, इसका छोका लगा दिया है। इसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे, तड़कने देंगे सारे तड़के को, अच्छे से तड़के को तड़कने देना है, तभी कढ़ी में फिर टेस्ट अच्छा आता है। तीन चार हरी मिर्चें हमने डाल दी, दस बारह कड़ी पत्ते डाल दिए, इसको भी भून लेंगे आधे एक मिनट के लिए। हाई फ्लेम पे ही रखा है मैंने पूरा गैस। और बस इसके बाद हम लोग इसमें हरी मिर्ची और लहसुन का एक मैंने पेस्ट बना लिया था दरदरा कूट के, तो वो एक बड़ा चम्मच मैंने डाल दिया, लगभग सात आठ हरी मिर्चें और दस बारह लहसुन की कलियाँ थी। और इसमें भी मसाले के लिए सिर्फ नाम के लिए हमने हल्दी डाली है। वैसे kadhi khichdi के साथ जो कढ़ी बनती है वो वाइट वाली होती है, लेकिन मैंने हल्दी डाल दी है हाफ टी स्पून के जैसे। इसके बाद जो हमने दही और बेसन का मिक्सचर बना के रखा था गाढ़ा वाला, वो डाल दिया और इसको कंटिन्यूसली चलाना है एक बॉयल आने तक का। देखिए तुरंत बॉयल आ गया दो मिनट में, क्योंकि हमने इसमें पानी बहुत नहीं डाला था। शुरू में ही बहुत पानी डालते हो तो क्या होता है, कभी-कभी इसको पकने में बहुत टाइम लगता है, फिर हम आलस करके छोड़ देते हैं, तो फिर आपका दही जो है कभी-कभी फट जाता है। तो ये टिप एंड ट्रिक्स आप लोग फॉलो कीजिएगा, आपकी कढ़ी ज़िंदगी में कभी नहीं फटेंगी। और दही अगेन रूम टेम्परेचर पे लीजिएगा, ठंडा दही मत इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद एक बार बॉयल आ जाएगा तो उसके बाद फिर आप लोग इसको कितनी भी देर के लिए बिना अटेंडेड छोड़ सकते हो, ये कभी भी फटेगा नहीं। उसके बाद जितना चाहे उतना पानी डालें, एक बॉयल आने के बाद इसमें नमक डालें स्वाद के हिसाब से जितना आपको चाहिए उतना, और बस दही को, कढ़ी को 20 से 25 मिनट आपने पकाना है। तो साइड पे हमारा कुकर हो रहा था, यहाँ पे कढ़ी भी हो चुकी है, दोनों चीज़ें लगभग तैयार है। हम लोग इसको फटाफट सर्व करते हैं। तो देखिए मैंने खिचड़ी सर्व की, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी। मुझे बहुत लूज़ वाली खिचड़ी नहीं पसंद आती, एकदम पानी वाले जो चम्मच से खाते हैं वैसे नहीं, मुझे थोड़ी सी टाइट वाली ही अच्छी लगती है। इसके साथ हमने कढ़ी के साथ हमारी खिचड़ी सर्व कर दी है और बढ़िया सा kadhi khichdi का कॉम्बिनेशन तैयार है। ठंडी के दिनों में इसके ऊपर बहुत सारा घी डाल के ज़रूर खाइएगा, एकदम मज़ा आ जाता है, जलसा कीजिएगा। अब मिलते हैं हम लोग नई रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.